आज से 365 दिन बाद आप अपने आप को कहां देखना चाहते हो, ठीक है, आप अपने आप को कहां देखना चाहते हो, सेट योर टारगेट। उसके बाद 6 महीने बाद मेरी प्रोग्रेस क्या होगी, अपने सेट ऑफ स्किल्स को आज जान लो, ठीक है। एक तरफ सेट ऑफ स्किल्स रखो और दूसरी तरफ अपनी ग्रोथ रखो, ठीक है। सपोज दैट मेरे पास सब्जेक्ट्स कौन कौन से, जैसे इसमें यात्रा में फलाने स्टेशन पड़ते हैं, ठीक है, डेस्टिनेशन पड़ेगा, रास्ते में ये पड़ेगा। उसी तरह अपने टारगेट रखो, history, geography, polity, economy, science and current, ठीक है। इनके भी दो हिस्से होते हैं, history on the basis of their foundation and advance. इसके भी चार पार्ट होते हैं, ठीक है। एंशिएंट हिस्ट्री यानी प्राचीन भारत, मेडाइवल, आधुनिक, modern and art and culture and world history. Minute इसका डिस्कशन करो, आप लिखो इसको। हम लोग ऐसे बोलते हैं हिस्ट्री तैयार हो गई, अरे हिस्ट्री के तो पांच पार्ट मुझे दिखाई पड़ रहे हैं और पांचों अपने आप में जंबो है, जंबो है, ठीक है। हम लोग क्या करते हैं, आज एक महीने में हिस्ट्री तैयार करेंगे, एक महीने में ज्योग्राफी तैयार करेंगे, एक महीने में पॉलिटी तैयार करेंगे और एक महीने में इकोनॉमिक्स तैयार करेंगे। इसकी लेंथ सबसे ज्यादा होती है। इसके बाद जब ज्योग्राफी में आप पहुंचे, आपने सिलेबस देखा कि ज्योग्राफी के हमारे पास तीन हिस्से हैं, एक फिजिकल ज्योग्राफी यानी भौतिक भूगोल, दूसरा ह्यूमन ज्योग्राफी यानी मानव भूगोल और तीसरा इंडियन ज्योग्राफी यानी कि भारत का भूगोल। ये तीन इसके पार्ट हो गए, ठीक है। अब तीनों में आप अपने नेचर वाइज के साथ जाओगे, सभी कुछ आपको प्रिपेयर नहीं करना है। यही मैं आपको समझाने की कोशिश कर रहा हूं। आप यहां पर महामानव बनने आते हैं और महामानव के चक्कर में जो है आप मानव भी नहीं रह जाते हैं। यही आपके साथ होता है, आते हैं आप IAS की तैयारी करने और धीरे धीरे लास्ट में जाकर आप गाइड बुक खोज रहे होते हैं, नोट्स खोज रहे होते हैं। और यही सच्चाई है, यहां कोचिंग से ज्यादा, यहां इंस्टीट्यूशन से ज्यादा फोटोकॉपी दुकानों पे सेलिंग होती है। जाके देखना वहां पे उनकी मशीनें कभी रेस्ट नहीं करती हैं। तो उसका कारण भी ये है कि उनको सब्जेक्ट ही नहीं समझ में आ रहा क्या है। अब जैसे अपनी चॉइस के हिसाब से आप शुरुआती दिनों में आप ये कोशिश करोगे कि आप सब कुछ एक बेसिक नॉलेज लो, सभी की आपको क्या करना है, फाउंडेशन आपको प्रिपेयर करना है। लेकिन जब आप एडवांस में जाओगे तो आपको ये पता होना चाहिए किसका वेटेज ज्यादा और किसका वेटेज कम है, ठीक है। अगर मैं कॉन्सेप्ट बताने की बात करूं तो फिजिकल ज्योग्राफी और ह्यूमन ज्योग्राफी का वेटेज सबसे ज्यादा है। लेकिन जब मैं क्वेश्चंस की बात करूंगा सबसे ज्यादा क्वेश्चन कहां अप्लाई होते हैं, इंडियन ज्योग्राफी में होते हैं, ठीक है। तो ये दोनों का वेरिएशंस और हमें पता होना चाहिए कि मेरा टाइम किसके लिए एलोकेट होना चाहिए, ठीक है। एंशिएंट इंडिया में ही जो है आर्ट एंड कल्चर बहुत इंपॉर्टेंट हिस्सा रखता है एंशिएंट में, तो यानी मुझे ज्यादा टाइम किसके लिए देना है, इसके लिए देना है। हिस्ट्री में सबसे ज्यादा क्वेश्चन कहां से आता है, मॉडर्न से आते हैं, यानी मॉडर्न मेरा जो है स्ट्रांग होना चाहिए। मेडाइवल से नंबर ऑफ क्वेश्चन कम होते हैं, लेकिन अगर आपने सबको इक्वल टाइम दे दिया कि 20 दिन 20 दिन 20 दिन 20 दिन, तो इसका मतलब है ना तो आप जो कम इंपॉर्टेंट है उस पर आप जो ज्यादा टाइम दे रहे हो, और जो ज्यादा इंपॉर्टेंट है उस पर आप अपनी मास्टरी को क्लियर नहीं कर पा रहे हो। This is known as strategy. ठीक है, मुझे क्या करना है। अब सपोज दैट एक स्टूडेंट जो है वो साइंस का है और उसको हिस्ट्री के डॉक्यूमेंट्स याद नहीं हो रहे हैं, तो उसको क्या करना होगा? कुछ समय तक आप स्ट्रगल करते हो, कुछ समय बाद क्या होता है, फिर आप जो है वो एक डिमोरलाइज होना शुरू हो जाते हो। आपको ये करना है कि अगर मेरे पास साइंस के सब्जेक्ट अच्छे हैं या मेरा ज्योग्राफी बहुत अच्छा है, सो मैं क्यों ना जो एक बेसिक फाउंडेशन बनाने के बाद मुझे इस पे ज्यादा फोकस करने की बजाय मुझे अपने कोर सब्जेक्ट पे ज्यादा फोकस करना चाहिए। ठीक है, क्योंकि 100 आउट ऑफ 100 मुझे मार्क्स लेकर नहीं आने। सुनने में अटपटा लगेगा कि सर मुझे सब कुछ पढ़ना है, लेकिन आपको सीमित समय में ही सब कुछ पढ़ना है। याद रखिएगा, आप यहाँ 10 साल का प्रोग्राम लेकर नहीं आ रहे हैं। तो इसके मतलब कि अगर मान लीजिए किसी को मेडाइवल में बहुत दिक्कत आती है, कई बार उर्दू के शब्द याद नहीं होते, मेडाइवल में बहुत स्ट्रगल करना पड़ता है, इंटरेस्ट नहीं होता उसका, तो क्यों ना मैं वो टाइम जो है अपने जो है वो कोर सब्जेक्ट में दे दूं जिसमें मैं ज्यादा स्ट्रांग हो सकता हूं। भी ज्योग्राफी से भी 17-18 क्वेश्चन आ रहे हैं तो मैं वो करके अपने नंबर को क्या करूंगा, मेंटेन करके रखूंगा। तो स्ट्रेटेजिकली होता है कि मुझे 100 आउट ऑफ 100 नहीं करना है, मुझे मेरा कट ऑफ 60 जा रहा है तो मुझे 60-65 क्वेश्चन को ही मेंटेन करके चलना है, और इसके लिए मैं अपने कोर पार्ट पे जो है ज्यादा फोकस करूंगा। तो अपना नेचर भी आपको पता होना चाहिए। कई स्टूडेंट ऐसे हैं जिनको साइंस बिल्कुल नहीं समझ में आती है, तो बेसिक जितने क्वेश्चन हो सकते हैं उतने करने के बाद मुझे इसमें मास्टरी नहीं क्रिएट करनी है। कई बार वो क्या होता है, इस हीन भावना से ग्रसित होते हैं कि यार मेरे को साइंस नहीं आती है, साइंस नहीं आती तुम्हें ये तो अच्छा आता है, इस पर अपना फोकस करो। तो ये बहुत जरूरी है कि आप अपने हिसाब से क्या कर सकते हो, अपनी चीजों को मेंटेन कर सकते हो, लेकिन माइन्यूटली जब आप इसको क्या करोगे, प्लान करोगे। क्लियर है? यानी आप ईयर के एंड में आप कहां पहुंचना चाहते हो, ये आपका गोल होना चाहिए। 6 मंथ पे आपका गोल टारगेट लिख लो, ये दीवारों पे चिपका लो कि 6 मंथ बाद मेरे ये 3 सब्जेक्ट, मान लीजिए इसमें आपने 3 का टारगेट बनाया, मेरे पास इन 3 सब्जेक्ट का फंडामेंटल तैयार होना चाहिए। ठीक है, इसके बाद इस पूरे मंथ में मेरा गोल क्या है, या 3 मंथ में मेरा गोल क्या है, मैं कैसे इवेल्युएट करूंगा। इसके बाद इस वीक का मेरा गोल क्या है, उस वीक को तो बिल्कुल स्टिक नोट करके सामने रख लो, इस वीक में मेरे को ये 4 चैप्टर पढ़ने ही पढ़ने हैं, इस वीक में मुझे इस सब्जेक्ट के मुझे इतने पार्ट पढ़ने ही पढ़ने हैं। ठीक है, तो ऐसी कंडीशन में क्या होता है आप, और इसके बाद सबसे इंपॉर्टेंट, अब इस वीक को कंप्लीट करने के लिए, जैसे आपने कहा कि भाई मेरे पास जो है इस वीक मुझे 36 आवर पढ़ना है, तो यानी पर डे मुझे कितना पढ़ना है, 6 आवर पढ़ना है। 6 दिन मुझे पढ़ाई करनी है, एक दिन मैं अपने आप को रिफ्रेश करने के लिए टाइम दूंगा। तो आपने क्या किया, 6 आवर के हिसाब से अपना टाइम टेबल सेट कर लिया, अपनी बॉडी क्लॉक के हिसाब से। अब आपकी जिम्मेदारी है कि केवल और केवल आज पूरे दिन को किसी भी हालत में आप अनुशासित बना के रखें। मुझे वो 6 घंटा जो है चलना ही चलना, नहीं तो आप लोग क्या करते हो, अरे यार आज 4 घंटा पढ़ पाए, भाई कल जो है वो 2 घंटा एक्स्ट्रा पढ़ूंगा।
ठीक है, लेकिन कल तो तुम्हारा पहले वाले दिन का भी तो छह घंटा है, फिर पिछले वाले का भी क्या हुआ दो, फिर अगले दिन नहीं पढ़ पाते हो, क्योंकि जब आज तुम्हारी बॉडी ट्रेन नहीं है तो कल भी ट्रेन नहीं हो पाएगी। फिर क्या होता है, अरे यार आज अगले दिन मान लो पांच घंटे खींच खांच के पढ़ाई हुई, अब क्या हुआ, पिछले वाले दिन का भी दो घंटा और इधर वाला एक घंटा और एक्स्ट्रा निकल गया। अब क्या हुआ, अब थर्ड डे तुम्हें फ्रस्ट्रेशन शुरू होती है। अब सोच के देखना, तुम अपने दुश्मन खुद बन जाते हो। फिर क्या होता है, थर्ड डे फ्रस्ट्रेशन आ जाती है, यार मैं तीन घंटा पीछे चल रहा हूं, नहीं पढ़ पाया, मुझे यार छत्तीस घंटे पढ़ने थे और अभी बीस घंटा भी नहीं निकल रहा है। दूसरा, अब फ्रस्ट्रेशन को मिटाने के लिए क्या करोगे, अरे यार बहुत टेंशन हो गई है, ह्यूमन नेचर है, बोले कि यार पिक्चर देखने चलते हैं, बहुत बहुत हो गया टेंशन, अगले हफ्ते से बिल्कुल सही कर लूंगा सब। या कोई चलो यार मोटिवेशन Video देख लेते हैं, या चलो यार कोई मोटिवेशन किताब खरीद के लाते हैं, सुबह जल्दी कैसे उठ के पढ़ा जाए यार। ठीक है, ये करते हो कि नहीं करते हो? यही होता है, फ्रस्ट्रेशन होता है। फिर दिमाग में और निगेटिव, तो जैसे ही एक बार फ्रस्ट्रेशन स्पार्क किया, ये ह्यूमन माइंड बड़ा अजीबोगरीब है, इसको निगेटिविटी बहुत अच्छी लगती है, आप चाहे पसंद करो या ना करो, ये निगेटिविटी को सबसे ज्यादा अट्रैक्ट करता है। लग रहा है यार इस साल नहीं ठीक है सब कुछ। फिर कोई किसी ने बताया अरे यार वो बाबा आए हुए हैं, वो अंगूठी अंगूठी बड़ी सही बताते हैं, पहुंचते हो रेखा दिखाने के लिए, बाबा जी है सिविल सर्विसेज का चांस कि नहीं है? अब पंडित को तो यही बोलना ही है, बोले अरे पैदाइशी ऑफिसर हो तुम, तुम्हारी कुंडली में लिखा हुआ है, बस एक दिक्कत है कि बीच में राहु आ रहा है, क्या करना होगा पंडित जी? बस ये दो अंगूठी पहननी होगी, एक पूजा करा लो और वो काली गाय को हरी घास खिलानी है तुम्हें। होता है कि नहीं होता है? इसके बाद भी नहीं पहुंचे तो किसी जो है वो कई साल से जो यहां पर धूनी रमाए पड़े हैं मुखर्जी नगर में, चार पांच साल पहले आए थे, प्रीति आज तक नहीं निकला, लेकिन वो गहराई से पढ़ाई कर रहे हैं, ठीक है, तो वो उसके पास पहुंचते हो, भैया क्या करें? तो भैया बोलते हैं कि मेरे नोट्स हैं, जादुई हैं, ठीक है, इसको ले लो, बहुत कम पैसे में तुम्हें दे रहा हूं, ठीक है, इसको ले लो और यहां पर अपना काम शुरू करो। ऐसा भी हो सकता है, ऐसा नहीं कि सारे सीनियर मिसगाइड करते हैं, लेकिन कुछ लोग डेफिनेटली इस काम को जो लेकर चलते हैं। आपको ये फिर क्या होता है, शॉर्टकट आप पाना शुरू कर देते हो, ठीक है, शॉर्टकट पाना शुरू कर देते हो। जैसे अगर आप अपने डेस्टिनेशन तक नहीं पहुंच पाए तो रास्ते बोले यार गाड़ी छूट गई, क्या करें? बोले वो जंगल से एक रास्ता गुजरता है, उससे निकल जाओ। होता है कि नहीं होता है? बोले जंगल से एक रास्ता शॉर्टकट निकल जाओ, जैसे वो तुम्हारे साथी लोग जो है वो दो दिन बाद पहुंचेंगे, तुम जो है वो आधे दिन में पहुंच जाओगे। लेकिन तुम्हें पता है जंगल में क्या होने जा रहा है, जंगल में कौन तुम्हारा इंतजार कर रहा है, नहीं पता तुम्हें, उसके खतरों के बारे में नहीं पता, ठीक है। तो क्या होता है, कई बार हमें शॉर्टकट बताया जाता है, अरे यार ये वाली जो गाइड बुक है ना, इससे पढ़ोगे तो सब सिलेक्शन हो जाएगा, पिछली बार यहीं से आया था। या कोई तुम्हें दे देगा अरे यार सारे क्वेश्चन पिछली बार तो इकोनॉमिक्स से आए थे और तुम जो है इकोनॉमिक्स पे अपना पूरा क्या किया, जोर लगा दिया, पता चला इस बार उसका मन नहीं यूपीएससी का इकोनॉमिक्स पूछने का, उसने ज्योग्राफी से क्वेश्चन पूछ लिए। अब क्या करोगे?
तो ऐसी कंडीशन में आप जब शॉर्टकट अपनाते हो तो अपने लक्ष्य से क्या हो जाता है, हो सकता है कि हमेशा के लिए दूर चले जाओ, हमेशा के लिए। हमेशा के लिए इसलिए कह रहा हूं क्योंकि जो फाउंडेशन वर्ड है बहुत खूबसूरत वर्ड होता है। जैसे जैसे आप अपनी तैयारी करते हो, अभी आप कच्चे घड़े की तरह हो, क्यों मैं ओरिएंटेशन सेमिनार ले रहा हूं, आप एक कच्चे घड़े की तरह, अगर आपको सही शेप दे दूंगा तो उसके बाद क्या होगा, आप एक जिंदगी भर के लिए एक बेहतरीन शेप पा जाओगे, ठीक है। लेकिन जैसे जैसे आप पकना शुरू हो जाते हो, जब यहां आते तो क्या होता है, पकना शुरू हो जाते हो, और जैसे जैसे घड़ा पक जाता है, क्या पॉसिबिलिटी है उसको शेप देने की? और अगर मैं कोशिश करूंगा भी तो हो सकता है घड़ा टूट जाए। और ये टूटते हुए कई लोगों को मैंने देखा है, अपने सामने कई लोगों को मैंने टूटते हुए देखा है, रोते हुए देखा है, और अब उनके पास लौटने के लिए वक्त नहीं है। इसीलिए मैं आप लोगों से बात कर रहा हूं कि आप लोग अभी बिल्कुल कच्चे घड़े की तरह हो, आप लोग एक सही शेप लो। न कोचिंग जरूरी है, न कोचिंग का कोई ओरिएंटेशन है, इस, ये सब बातें बेकार है। ये आपको चुनना है कि आपको टीचर की नीड है या नहीं है। अगर वाकई में लग रहा है कि आपके पास सपोर्ट है तो आपको टीचर की कोई जरूरत नहीं है, कोचिंग की कोई जरूरत नहीं है। लेकिन सवाल है जो चीज की जरूरत है, जो एसेंशियल पार्ट है, वो है आपकी अपनी प्लानिंग, आपका अपना डिटर्मिनेशन, और सबसे बड़ी बात है लक्ष्य को कब और कैसे हासिल करना है, इस बारे में आपके पास पूरा रोड मैप प्रिपेयर होना चाहिए। भले चाहे डायरी में लिखो उसको, कैसे भी करो, लेकिन अगर रोड मैप आपके है तो आप चाहे कोचिंग के साथ चलिए, टीचर के साथ चलिए, खुद चलिए, इट डजेंट मैटर। सवाल है चलिए, चलिए और सही डायरेक्शन में चलिए, ठीक है। और हमेशा इस यात्रा में आपको कई बार ऐसे पड़ाव आएंगे जो आपके लालच पैदा करेंगे, जो आपको मिसगाइड करेंगे, ठीक है। जैसे आपके अपने ही आकर कहेंगे यार बहुत टाइम लग रहा है, छह महीना हो गया तुम्हें तैयारी करते हुए, ठीक है। अभी हमारे एक बच्चे ने बताया कि उसके जो है वो घर में बहुत प्रेशर डाला जा रहा है कि आप जो है जल्दी से जल्दी कैसे भी जाइए और जो है वो रिजल्ट निकाल के दिखाइए। ऐसा लग रहा है कि यहाँ पर जो है वो पेड़ पर रखा हुआ ढेला मारना है और यूपीएससी का रिजल्ट नीचे आ जाएगा, ठीक है। तो ऐसा उसने बताया बहुत प्रेशर क्रिएट किया जा रहा है और उसके यहाँ किसी का जो है वो एक बैंकिंग में कहीं उसका हो गया है तो उसके ऊपर प्रेशर क्रिएट किया जा रहा है, देखो उसकी नौकरी लग गई, तुम्हारी कब लगेगी, तुम कौन सी तैयारी कर रहे हो। तो ये सब जो चीजें होती हैं वो क्या होता है, कई बार आपको डाइवर्ट करने की कोशिश करती हैं, ठीक है। चलो यार कोई छोटा मोटा एग्जाम निकला उसको भर देते हैं। कई बच्चों ने बताया कि वो कोई भी एग्जाम छोड़ते नहीं है। अब किसी भी एग्जाम में आप पंद्रह दिन मान लीजिए आप टाइम लगाते हैं, भाई फॉर्म भरा कुछ तो पढ़ लें। अब एक बार पंद्रह दिन आपने इसमें लगाया, पंद्रह दिन इसमें लगाया, फिर पंद्रह दिन उसमें लगाया, अब अपने गोल तक जा रहे हो, नहीं पहुंच पाओगे ना। तो ऐसी कंडीशन में आपको फ्रस्ट्रेशन आएगी। यहीं पर ही आपका सबसे इंपॉर्टेंट डिसिप्लिन शुरू होता है। आपको कुछ करना ही नहीं है, आपको सिर्फ और सिर्फ आज का दिन मेंटेन करना है। अगर आप इतना कर ले गए, आपको किसी और चीज की जरूरत नहीं है, नथिंग। बस मेरा छोटा सा टारगेट है, छह घंटा मुझे पढ़ना है तो मुझे आज छह घंटा किसी भी हालत में मेंटेन करना है। अदरवाइज दो चीजें होंगी, एक तो आपका कॉन्फिडेंस, आप छह घंटा पढ़ के देखिए कॉन्फिडेंस आपका वेट कर रहा होगा, या एक डर आपका वेट कर रहा होगा, दोनों लोग एंड में आपका वेट कर रहे होंगे। अब सवाल है कि आपको किससे गले मिलना है, अपने कॉन्फिडेंस से या अपने डर से, ठीक है। जितना ये लैग होता जाएगा आपके अंदर खुद फ्रस्ट्रेशन आ जाएगी, और आप लोगों में से कभी ना कभी ये आई होगी, गारंटी के साथ कह रहा हूं।